बूत मताने के साजिश, देखे रेपोर्ट ट्रेनी डॉक्टर से रेप और हत्या की कहानी अचानक उस आक्रोश में बदल गई जिसने आधी राद को आरजी का रस्पतार और कोलकता की सड़कों की तस्वीर बदल दिया सेकुण की ताधाद में प्रदर्शनकारी डॉक्टर कोलकता की सड़कों पर उतर आए और फेर जो हुआ उसकी कलपना शायद कोलकता प्रशासन ने भी नहीं कि तूँँँँँँँद पुलिस द्वारे लगाई गई सारी बैरिकेडिंग को धुस्त कर दिया गया प्रदर्शनकारी आरजी कर अस्पताल में दाखिल हो गए और पूरे अस्पताल को तहस नहीं सकरड़ा गए लोगों का गुस्ता इसकदर था कि प्रदर्शनकारीयों को खदेरने के लिए पुलिस को आंसु गैस के गोले तक दागने पड़े कोलकाता में हुए हंगामी और तोर फोर खोले कर आचिकर अस्पताल के डॉक्टरों ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि भीड बाहर से आईत जिन्होंने अस्पताल पर हमला किया डॉक्टरों ने दावा किया कि धरने वारी जगह पर भी प्रदर्शनकारीयों की तरब से हमला किया गया जितना भी एक ओल फीमेल मार्च प्लाइन था यहां से एक पीसपली सारी फीमेल डॉक्टर जाने वाले थे शाम बजार तर और बाहर एकदम से बहुत सारा मॉब इखटा हो गया और पुलिस उनको रोकनी पाई और पूरा मॉब अंदर घुज गया हम लोग अपनी जान दरसल 9 अगस्त को आर जीकर अपताल में ट्रीनी डॉक्टर के साथ भी जगन्य वारधात को लेकर डेश भर के डॉक्टरों में आग्रोश की लहर है हलाकि आरोप की संजय रॉय पुलिस का शिकन्जे में है और मामने की चांच CPI के हवाले भी कर दी गई लेकिन आरोप है किस वारधात में कई लोग शामिल हो सकते हैं कोलकता रेप और मर्डर केस को लेकर डॉक्टर सुवर्णा को सामी ने बड़ा दावा किया है उनका कहना है कि ट्रिणी डॉक्टर के साथ रेप नहीं बलकि गैंग रेप हुआ है अधर एस मामले में बीजेपी नेता शोवेंद अधिकारी ने टीमसी पर गभी रारोप लगाए हैं घटना इस थल में तोड़ खोड़ कर समूत मिटाए गए जिससे सीबी आई के हाथ समूत न लग सकी कोलकता केस को लेकर राजनीती गर्म हो गई है राहुल गांधी ने ममता बनरजी पर निशाना साधा है फिलहाल ये मामला अब सीबी आई के हाथ में है जिसे अब इस केस की एक एक कड़ी को खोलना है और फीरिद परिवार को इनसाफ दिलाना है